नमस्कार सभी विदार्थियों का हर्दिक स्वागत आज हम बात्चित करेंगे Methods of Valuation of Goodwill ख्याती के मुल्यांकन की विद्या अब हमारा जो चेप्टर चल रहा है वो है Valuation of Goodwill Corporate Accounting, Paper First और इसमें एक महत्वपून जो चेप्टर है वो हमारा है Goodwill का और Goodwill से समन्दित आपको जो चेप्टर है वो बहुत महत्वपून होने के कारण आपके लिए इसका आधिन करना जुरूरी है एक्जाम के दस्टिकोर्ण से बात करें और जब आप जो मार्केट में जाएंगे तब भी आपको जो Goodwill का चेप्टर है उसका जानकरी होनी चाहिए और इसी को ध्यान में रखते हुए बच्चों की जो मांग है उसको ध्यान में रखते हुए आज हम बात्चित करेंगे methods की Goodwill है ख्याती है उसके मुल्यांकन की methods कौन-कौन से है इसके बारे में तो ज़्यादा समय आपका नहीं लेंगे और शुरू करते हैं आज का हमारा टेप टोपिक methods of evaluation of Goodwill मैं डॉक्टर महेंदर खारडिया आपसे बात्चित कर रहा हुँ Assistant Professor in A.B.S.D देखिए कोई भी ख्याती के लिए बुग्दान इसलिए करता है क्योंकि वह भविशे में सामाने लाबों से अधिक लाब कमाना चाहता है कोई व्यक्ति है अगर वो अत्रिक्त भुगदान कर रहा है तो भुगदान करने का उद्धिस से यह है कि वे भविशे में अपने जो नॉर्मल प्रोफिट है उससे अधिक लाव कमाना चाहता है और सामाने रुप से ख्याति की जो मुल्यांकन की जो वीदिया है वो मुख्य रुप से तीन प्रकार की मेथड है उनका यूज किया जाता है जिसमें सबसे पहले जो मेथड है वो है वर्षों की क्रे विदी के आदार पर ख्याति का मुल्यांकन परचेज एर्स परचेज मैथट ये विधी इस माननेता पर आधारित है कि क्रेता बविशे में जो लाब कमाएगा उनके कुछ वर्षों के क्रे के आधार पर ख्याती का मुल्य भी क्रेता को दे देगा यानि इस विधी में क्रेता जो क्रे करता है वो बविशे में लाब कमाएगा और उनके कुछ वर्षों का जिसे पांच वर्ष का या तीन वर्ष का जो क्रे है क्रे के आधार पर हम ख्याती का मुल्य भी क्रेता को दे देते हैं इस विधी द्वारा ख्याती का मुल्यांकन करने है तो सर्वपरतम ये निधारित करना होता है कि ओस्षत लाब को अधार पाना जाए या अधिलाब को जो ख्याती का मुल्यांकन जब इस मेतर्स में करेंगे तो सबसे पहला जो अमारे सवाल आएगा दिमाग में कि हमें ओस प्रप्रपेट लेड़ना है या अब कि यह कि इंडरने करना होता है कि किके वर्षों के वर्षों का क्रे ख्यातीका मुल्य समझा जाएं यह निद्यान करने के बाद आप और निमन दो प्रकार के लाबों को में अब को करनीब होतीwelt देखे, नुमर बन है वास्तिक औस्तअलाब की कर्यविती, खैति का मुल्ले, वास्तिक औस्तलाब या भविशे में कायम रहने योगय लाब इंटू वर्षों की कर्योंर्ष संक्या, तीन या पांक्च, आप वास्तिक औस्तलाब है, उसका कल्वोड़न आपको करना होगा, जिसे भविशे में काइम रेने योगे लाब भी कहते हैं एच्वल एवरेज प्रोफिट या फीच्वर मेंटनेवल प्रोफिट को मल्टिप्लाई करेंगे नंबर ओफ येर ओफ परचेच जो तीन या पांच तक हो सकते हैं अधिलाबों की क्रेविती सुपर प्रोफिट के अधार पर अगर हम ख्याते का मुल्यागन करेंगे तो उसका हमारा फॉर्मला होगा वेल्यू ओफ कूडविल पराबर सुपर प्रोफिट ओफ विजनस इंटू नंबर ओफ परचेच ओप येर वो भी तीन से पांच वर्स हो सकता है जैसे सवाल में आपको दिया गया हो उसी के अनुरूप आपको ये काम करना है इसके बाद बाद करते हैं सेकेंड मेथर जो है उसको कैप्टलाइज़स्ट मेथर बोलते है पुंजी करण विदी ये विदी इस मानिता पर अधारित है कि अधी लाबों का सामाने परताई से पुंजी करण करके ख्याती का मुल्य ग्याद किया जा सकता है लाब के पुंजी करण से ये आसा है कि लाब की रासी एक निश्चित ब्याज की दरसे अरजित करने है तू विवसाई में कितनी पुंजी की आप सकता है लब के पुंजीकन से हम यह आसा करते हैं कि लाब की राशी एक निश्चित ब्याज की दर से अर्जित करने हैं तू विवसाई में कितनी पुंजी के आप सकता है यह डिशाइड होता है ख्यति के मुल्यांकन के लिए इस विदी को अपनाने पर वास्ति के ओस्त लाब वे अधिलाब में से किसी को भी आदार बनाया जा सकता है दोनों लाबों में से ख्यति के मुल्यांकन की राशी समान आती है किस विदी की इस विदी में भी दो मेथड है अधिलाब के अदार पर अगर हम वेलियू कर रहे हैं तो वेलियू अप गूड विल बराबर सुपर प्रोफिट को डिवाइड कर देंगे नॉर्मल रेट ओप रिटन और इंटू कर देंगे 100 यह हमारा हो गया सुपर प्रोफिट की अधार पर अब हम बात करेंगे वास्ति पोस्त अतलाब की अधार पर अगर सुपर प्रोफिट करना है केप्टलाइज मेतर से गुड विल को तो हमारा फॉर्मला क्या होगा सब से पहले हम एच्वल ए नॉर्मल केपिटल इंप्लोइड बराबर एच्वल एवरेज प्रोफिट इन्टू हंट्रेड डिवाइड नॉर्मल रेट ओप रीटन तो यह नॉर्मल केपिटल इंप्लोइड आपका आ जाएगा इसकी बाद में बात करते हैं वास्तिक वर्ति विदी एम्नेटी मैथड यानि कोई भी क्रेटा ख्याती का मुले अधी लाब कमाने की प्रताशा में देना चाहता है क्रेता को ख्याती का मुल्य तो विवसाई करे करते समही चुका ना होगा अधिलाबों की राशी बविशे में विवसाई से वसूल कर लेता है इस पकार विक्रेता को ब्याज के बराबर लाब होता है जबकी क्रेता को क्या होता है हानी अते ख्याति के मुल्यंकन की एक वेग्यानिक विदी ये है कि अधिलाबों को वार्षिक वर्ति मानकर एक निश्चित अवदी से ज्यात ख्याति का मुल्य अधिक होगा अते ख्याति के मुल्यंकन की एक वेग्यानिक विदी ये है कि अधिलाब को वार्षिक वर्ति मानकर एक निश्चित अवदी के लिए पर्चलित ब्याजदर या सामने परतायदर पर उसका वर्तमान मुल्य ग्याद कर लिए जाए इस परकार पूर्वे में वर्णित विदियों से ग्याद ख्याति का मुल्य अधिक होगा इसलिए वार्षिक वर्ति विदी से ग्याद ख्याति की राशी भविशे के अधिलाबों के वर्तमान मुल्य के बराबर होगी जिस से क्रेता को व्याज की आय नहीं होगी तता विक्रेता को भी फाइदा नहीं होगा ये विदी खेते के मुल्यांकन की सारुदिक उप्युक्त विदी है वर्त्मान मुल्य ग्याद करने के लिए परचलित व्याज की दर से अधी लबों का बट्टा करन करते है कुधारण के द्वरा हम समझने का प्रियास करें तो हमारे पास अभी जैसे सो रुपे है तता ब्याज की दर दस रुपे वार्सिक है तो इस परकार एक वर्स बाद हमें कितना मिल जाएगा 110 पराप्त करेंगे और अब बात करते हैं 121 यानि एक वर्स के बाद 110 के वर्तमान में 100 के बरापर होंगे और दो वर्स बाद में 121 सो के बरापर होंगे वार्श्विक परती तालिका से इस परकार की गणना की जा सकती है यदि एक निश्चित आई परती वर्ष एन वर्षों तक प्राफ्ट होती है तो उसको संचै वर्तमान मुले निमन सुत्र की सायता से आप इसको calculate करा सकते हैं बहुती सिंपल आपका formula होगा पर्जेंट वेलू of 1 रूपीज एन वली ओर एन इर्स अब राबर 1 माइनस एन को डिवाड करेंगे 1 प्लस R की घात R डिवाड आर यह आपका फ्रमला होगा और इससे हम present value निकाल लेंगे और present value को super profit से multiply कर देंगे तो आपका जो profit है वो calculate हो जाएगा तो इस प्रकार से जो हमारी methods हैं वो तीन प्रकार की methods हम सामाने रूप से use करते हैं value of good way और ये बहुत ही महत्वफून वीदिया हैं जिनको आपको ध्यान में रखना है तो दो बाते हैं एक तो actual average profit फीच्वर मेंट्रेनेबल profit की करना करना होती है और इसके बाद भी आपको super profit की करना करनी होती है तो इसमें तीन step आपके लगेंगे actual profit या future maintainable profit और उसमें नॉर्मल जो profit है उसकी करना करनी है और दोनों में जो डिफ्रेंस आएगा उसको बोलते हैं सुपर प्रोफिट और सुपर प्रोफिट की गुर्णा भी आपको करनी आने चाहिए तो इन सब बातों को हम अपने नेक्स्ट जो पार्ट उसमें जारी रखेंगे तो सभी विद्यार्थियों का बहुत बहुत धन्यवाद की आपने पुरा ध्यान से सुना उसको समझा आप सभी का धन्यवाद और आपको शुर्ख्षित रखेंगे घर पर रहेंगे शेफ रहेंगे और अच्छे से पढ़ाई करें ताकि आपका रेजल्ट बहुत बहुत बह थाइब धन्यवा थैंक य।